हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। दोस्तों 9 बज चुके हैं और अपन जो है पढ़ने वाले हैं सामान्य विज्ञान का मॉडल पेपर। मतलब कि इसमें विज्ञान के चयनित प्रश्न होने वाले दोस्तों, रसायन के, जीव के, भौतिक के भी कुछ क्वेश्चन है, मतलब कि मिक्स कंटेंट है, जीव विज्ञान के थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चन होने वाले हैं। तो कई ऐसे क्वेश्चन है मेरे दोस्तों जो कि आपके लिए न्यू है, काफ़ी प्रश्न आपको लगेंगे कि मैं कर भी सकता हूँ, कर भी सकते हूँ। तो दोस्तों आइएगा जो है इस मॉडल पेपर को देखते हैं आप कितने कुछ सही करते हैं। और आपके एग्जाम की दृष्टि से अगर बात की जाए तो भैया अगर आप वनपाल वन रक्षक की तैयारी कर रहे हैं या फिर पीटीटी कर रहे हैं तो भैया आपके लिए तो रामबाण साबित होने वाले ये क्वेश्चन होने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, ये आपसे प्रश्न किया जा रहा है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, हाल ही का क्वेश्चन है, वैसे कोई ज़्यादा, अ, दोस्तों इधर उधर का भी नहीं है, ठीक है। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है ये आपको बताना है जल्दी से। 22 मार्च ऑप्शन दे रखा है, ब-, 22 अप्रैल भी ऑप्शन दे रखा है और 22 मई भी ऑप्शन दे रखा है और 22 जून भी ऑप्शन दे रखा है। तो विश्व जैव विविधता दिवस जो है ना ये 22 मई को मनाया जाता है। विश्व जैव विविधता दिवस पूछा है आपसे, ठीक है, विश्व जैव विविधता दिवस। प्यारे दोस्तों ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और वैसे जो है ना मैं आपसे बात करूं तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय जो जैव विविधता दिवस है वो 22 मार्च को भी मनाया जाता है। क्या अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मार्च को भी मनाया जाता है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे साथ ही साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का फीगा, फिलामेंट जो है ये किसका बना होता है? विद्युत बल्ब का फिलामेंट जो होता है वो किसका बना होता है ये आपको बताना है। जल्दी से बता दीजिएगा, क्रोमियम का या फिर टंगस्टन का या तांबे का या फिर जस्ते का। दोस्तों अगर आपसे बात की जाए राइट आंसर की तो टंगस्टन हो जाएगा बी ऑप्शन। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई राजस्थान में टंगस्टन सर्वाधिक कहाँ पर होता है तो भैया डेगाना नागौर में होता है सर्वाधिक टंगस्टन, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ये किसके लिए काम आता है तो दोस्तों विद्युत सामान बनाने के लिए एक तो काम आता है, जैसे विद्युत बल्ब का फिलामेंट जो है इसी का बना होता है, ठीक है। ये कुछ गलनांक वाली धातु भी है, इसके बारे में भी आपको जानकारी रखनी है, बी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मा की सबसे अच्छी जो चालक है वो कौन सी धातु है ये बता दीजिएगा, क्या हो जाएगा? सोना, एल्यूमिनियम या चांदी या फिर जो है पीतल। राइट आंसर जाएगा ऊष्मा की सबसे अच्छी जो चालक है ना वो चांदी हो जाएगा राइट आंसर। और दोस्तों इसके बाद नंबर आता है तांबे का, और त-, देखिए चांदी फिर तांबा फिर जो है सोना आता है, ठीक है भैया। तो इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए बस। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, भारतीय सब्जी शोध संस्थान जो है स्थित है।
भारतीय सब्जी शोध संस्थान जो है ना स्थित है वो वाराणसी में है या फिर लखनऊ में या फिर मैसूर में या फिर बेंगलुरु में? क्या हो ही जाएगा राइट आंसर, जल्दी से बता दीजिएगा, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से बताना है आपको आंसर और फिर देखते हैं क्या होता है। भारतीय सब्जी शोध संस्थान, जी बिल्कुल ए ऑप्शन जो भी भाई बहनें करेंगे वाराणसी हो जाएगा दोस्तों। भारतीय सब्जी शोध संस्थान वाराणसी में, ठीक है, ध्यान रखना। सबसे पहले तो उन्नीस सौ इक्यानवे में दोस्तों ये जो है, सबसे पहले तो ये दिल्ली में था, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में वैसे ही इसको वाराणसी में शिफ्ट किया था, ठीक है, ध्यान रखना। और अगर मैं आपसे बात करूं कि भाई सर्वाधिक सब्जियां कहां पर होती है, तो भैया सर्वाधिक सब्जियां कहां पर होती है मेरे दोस्तों अगर पूछा जाए तो पश्चिम बंगाल में होती है। और क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों की दृष्टि से, क्षेत्रफल व उत्पादन दोनों की दृष्टि से होती है। चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल बिबिल कीट जो है किस फसल को नुकसान पहुंचाता है, ये आप बता दीजिएगा आंसर क्या होगा। बाल बिविल जो कीट है ना ये किस फसल को नुकसान पहुंचाता है, कपास या फिर धनिया को या सरसों को या फिर चावल को। बाल बिविल नाम से जो कीट है ना ये आ, कपास की फसल को नुकसान पहुंचाता है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना। और सरसों की बात करें तो आरा मक्खी, क्या आरा मक्खी नाम से जो है ये कीट जो है इसे नुकसान पहुंचाता है मेरे दोस्तों। और चावल की बात की जाए गंदी बंग है ना, गंदी बग नाम से जो है ये इसे नुकसान पहुंचाता है। तो भैया ये चीज़ें आपको रखनी होगी ध्यान, ऐसे क्वेश्चन अगर बन जाए तो भैया क्या करेंगे, राइट कर लेंगे, भूलिएगा मत बस। अगला प्रश्न नंबर छः में भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? जी पॉल को, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को, जे एस थॉम्सन को, या इनमें से कोई नहीं। भारत में हरित क्रांति का जनक मेरे दोस्तों स्वामीनाथन लॉक करेंगे अपन, बी ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर, ठीक है। और अगर विश्व की बात की जाए तो भैया मैंने आपको कई बार बताया था विश्व के हरित क्रांति के जनक है वो है नॉर्मन, नॉर्मन ब्लॉग मेरे दोस्तों, क्या नॉर्मन बोरलॉग, ठीक है ना, बोरलॉग, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और दोस्तों शुरुआत जो हुई थी ना हरित क्रांति की वो उन्नीस सौ तैंतालीस में हुई थी। बोले सर कहाँ से, तो भैया मैक्सिको से। अब तो आप गलत करेंगे नहीं अगर ऐसा प्रश्न कर लिया जाए तो। चलिए साहब नेक्स्ट है, मसाला बोर्ड भारत के किस शहर में स्थित है? मसाला बोर्ड जो है ना ये भारत के कौन से शहर में है? कोची, हैदराबाद, देहरादून, शिमला। तो सही जवाब का इंतजार है, जल्दी से बता दीजिएगा मसाला बोर्ड भारत के किस शहर में है? तो भैया कोची में है, और जो कि कोची अपना कहाँ पर है? बोले सर केरल में है, ये तो हम जानते हैं जी बिल्कुल, ए ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर। इनमें से कौन जो है ऑक्सीकरण नहीं है, इनमें से कौन जो है ऑक्सीकरण नहीं है, यहाँ पर ऑक्सीकरण है, राइट आंसर आपको बताना है, जल्दी से बता दीजिएगा इनमें से कौन जो है ऑक्सीकरण नहीं है। अवक्षेपण नहीं है, या फिर भोजन का पचना ऑक्सीकरण नहीं है, या फिर श्वसन, या फिर दहन।
तो वही राइट आंसर नंबर आठ का, निम्न में से कौन ऑक्सीकरण नहीं है? तो अवक्षेपण ऑक्सीकरण नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। और अगला प्रश्न है, लोहे पर भाप की अभिक्रिया से कौन सा गैस उत्पन्न होता है? बता दीजिएगा राइट आंसर क्या होगा। लोहे पर भाप की अभिक्रिया से कौन सा गैस उत्पन्न होता है? हाइड्रोजन गैस या ऑक्सीजन गैस या फिर अमोनिया गैस या फिर नाइट्रोजन गैस, क्या हो जाएगा right answer? Most important question है, ए ऑप्शन के साथ जाएगा यहाँ पर भी आपका राइट आंसर क्या, हाइड्रोजन। दोस्तों काउंट करते रहिए कि आप करते रहिए कि आपके कितने प्रश्न सही होते हैं। जी हाँ, अगला प्रश्न, विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? ये हाल ही का क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, डेली जो कि ये मतलब ये अपन मार्च में करंट अफेयर्स में भी पढ़ चुके हैं। जी बिल्कुल, तो ये दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि गौरैया की घटती संख्या को लेकर ये दिवस मनाए जाने का फैसला लिया गया और 2010 में सबसे पहले बार गौरैया दिवस मनाया गया था। 20 मार्च को मनाया जाता है हर वर्ष। दोस्तों सी ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर, और राइट ही करेंगे और ऐसा गलत भी कभी नहीं करेंगे। प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान जो होता है वो क्या होता है, ये आप लोगों को बताना है। प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान जो होता है वो सात से अधिक या सात से कम होता है, दस और चौदह के बीच में, या फिर चौदह से कम होता है। दोस्तों जिन भी भाई बहनों ने आज की क्लास को लाइक कर दिया उनका दिल से आभार, दिल से सैल्यूट कि आप क्लास को देखते भी हैं, बाद में भी देखते हैं और लाइव भी देखते हैं। जी बिल्कुल बी ऑप्शन के साथ सात से कम हो जाएगा राइट आंसर, बिल्कुल बी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। विश्व मौसम दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों, ये आपसे प्रश्न किया जा रहा है। ये जो मार्च माह में दोस्तों होने वाले हैं ना, ये मैं आपकी स्क्रीन पर आज लेकर आया हूँ तीन चार क्वेश्चन। विश्व मौसम दिवस कब मनाया जाता है? तेईस मार्च को या फिर चौबीस मार्च को या फिर तेईस अप्रैल को या चौबीस अप्रैल को? तो भैया ये अप्रैल तो नहीं होगा, मार्च हो जाएगा। क्या हो जाएगा बता दीजिएगा राइट आंसर। इसको डब्ल्यू एम ओ की अनुमति से और उसी के द्वारा स्थापना दिवस के रूप में, डब्ल्यू एम ओ की स्थापना दिवस के रूप में विश्व मौसम दिवस मनाया जाता है, तेईस मार्च को मनाया जाता। तो भैया ए ऑप्शन लॉक हो जाएगा आपका, ठीक है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ए ऑप्शन, तेईस मार्च को विश्व मौसम दिवस मनाया जाता है। और भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र कहाँ पर है? आप पढ़ते हैं विज्ञान, और विज्ञान में अगर आपको नहीं पता कि भैया भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो भाई अपन लॉक करेंगे, सीधी सी बात है, कोलकाता को लॉक करेंगे या फिर रांची को लॉक करेंगे या नई दिल्ली को या फिर भोपाल को। तो भैया अपन तो कोलकाता को ही करेंगे। और कोलकाता बोले सर कहाँ पे है? ओके सर आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केतली में लकड़ी का हैंडल केतली में लकड़ी का हैंडल क्यों लगाते हैं? फैशन की वजह से, लकड़ी ताप का कुचालक है और हैंडल गर्म नहीं होता, हल्का होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भैया कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई केतली में लकड़ी का हैंडल क्यों लगाते हैं? क्योंकि लकड़ी ताप का कुचालक है और हैंडल गर्म कभी नहीं होता। तो भैया बी ऑप्शन को लॉक करने में किस बात का संकोच है कि नहीं? कोई संकोच नहीं, बिल्कुल सर कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? इतना आसान क्वेश्चन पूछा जा रहा है। लेमार्क होगा, लीनियस होगा, या अरस्तु होगा, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा राइट आंसर बता दीजिएगा। वैसे अगर बात की जाए तो भैया जीव विज्ञान शब्द का जो सर्वप्रथम जो प्रयोग किया था वो फ्रांस के व्यक्ति ने किया था, और एक इनके साथ और था जिसका नाम था जर्मनी का व्यक्ति था दोस्तों, दोनों ठीक है। फ्रांस के थे लेमार्क, मेरे दोस्तों ध्यान रखना, एक तो लेमार्क ने, तो यहाँ पे तो आप ए ऑप्शन को लॉक करेंगे ही करेंगे, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ट्रेविनेरस, है ना, ट्रेवी रेनस, ट्रेवी रेनस जो है ना, इन्होंने लेमार्क का साथ दिया था। इन दोनों ने मिलकर अठारह सौ एक ईस्वी में जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। ठीक है, हो गया ना सही से, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ेंगे और अगले प्रश्न को देखेंगे। नेत्र के लेंस में फोकस दूरी किसके द्वारा सही रखी जाती है? नेत्र के लेंस में फोकस दूरी किसके द्वारा सही रखी जाती है? तो रेटिना के द्वारा, या फिर आइरिस के द्वारा, या सिलियरी मांसपेशियों के द्वारा, या फिर कार्निया के द्वारा। नेत्र के लेंस में फोकस दूरी किसके द्वारा सही रखी जाती है? तो भैया सिलियरी मांसपेशियों के द्वारा हो जाएगा राइट आंसर, मांसपेशियों के द्वारा हो जाएगा सी ऑप्शन, बिल्कुल आसान। दो समानांतर, देखिएगा, दो समानांतर दर्पणों के बीच प्रतिबिंब बनते हैं। भाई साहब कितना आसान क्वेश्चन है जी, बिल्कुल। देखिए जल्दी से बोले सर हम लॉक करेंगे डी ऑप्शन को, करें क्या? दो समानांतर दर्पणों के बीच प्रतिबिंब बनते हैं, दो समानांतर दर्पणों के बीच अनंत अनेकों प्रतिबिंब बन जाते हैं भैया, डी ऑप्शन लॉक करेंगे अपन, अनंत हो जाएगा। ठीक है सर, आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? ये आंसर बता दीजिएगा क्या हो जाएगा। निम्न में से कौन सी जो फसल है मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? तो दोस्तों मक्का की फसल, या फिर ज्वार की फसल, या मटर की फसल, या फिर जो है चने की। तो भैया मटर की फसल हो जाएगा सी ऑप्शन, ये नाइट्रोजन से मृदा को भरपूर कर दे। तो भैया किसको फायदा? मृदा को भी फायदा, मटर को भी फायदा, और गैस को भी फायदा है कि नहीं? चलो साहब ऐसे ही संयोग बना रहे इन सभी का। सिलिका क्या है ये बता दीजिएगा आप लोग। तो सिलिका जो है ना ये है क्या दोस्तों? रेगुलरली क्लास के लिए क्या बनता है आपके लिए?
आप देख लीजिएगा मेरे दोस्तों RAJASTHAN CLASSES के इतिहास को, कभी अगर छुट्टी भी रखी हो ना बता दीजिएगा, किसी कोई भी परिस्थिति में, कोई भी काम में, कोई भी दिक्कत में कभी छुट्टी ना रखी साहब, है ना, कभी लीव ना रखी कि क्लास जो है कंटिन्यू होनी चाहिए आपके लिए। और आशाएं उम्मीदें ऐसे भी है कि वह ईश्वर करे आपके लिए, माँ सरस्वती की आशीर्वाद से आपके लिए क्लासें रेगुलर चलती रहे। बस ये आपका धैर्य काम आएगा। अगर कुछ धैर्य, अ, है ना कुछ तो दोस्तों पढ़ते रहिएगा, अगर धैर्य नहीं है तो भैया मैं तो पढ़ाता रहूँगा। मैंने बोल दिया है कि भाई मैं आपके लिए क्लास रेगुलर करता रहूँगा, मैं शब्द ही नहीं बोलना चाहिए, लेकिन आपके लिए मेरी तरफ से आपको, अ, जो है कंटेंट उपलब्ध करवा दिया जाएगा और करवाया जा रहा है समय टू समय, टाइम टू टाइम, है ना। बस ये बात ये है कि आप जो है कितना इसको इम्पोर्टेंट में लेते हैं ये आपके ऊपर है, सही कहा ना। चलो देखते हैं कौन क्या कितना करते हैं और चलेगा। और उनके मैसेज क्या आएंगे। देखिए जब जो लोग अब नहीं पढ़ते और एग्ज़ाम के टाइम बरसाती मेढक के रूप में जो उभर कर आते हैं ना, कई सारे चैनल भी आते हैं बरसाती मेढक के मेढक के रूप में उभर के कि अब एग्ज़ाम रहा है, 15 दिन रहे, अब बच्चों को तैयारी करवाएं, अब स्टूडेंट्स को, अरे क्या खाक होगी उस समय तैयारी। भैया तैयारी करने वाले एक एक साल दो दो साल पहले से लग जाते हैं वो लोग, है ना, जैसे आप लोग लगे हुए हैं। मैं देख रहा हूँ जो भी भाई बहन धैर्य के साथ जुड़े हुए ना, अभी भी, अभी भी वक्त है कि धैर्य जो है अपना कायम रखो, अन्यथा मेरे दोस्तों सिलेक्शन है ना कोई नहीं देगा आपको, पढ़ना पड़ेगा रेगुलर। एक महीने में कोई सिलेक्शन कोई नहीं देता और रातों रात किसी का सिलेक्शन नहीं होता है। वो, अ, ये बातें जो है ना, ये बातें उसी में रह जाती कि रातों रात वायरल हो गया, वो सोशल मीडिया पे होता है, धरातल पे कोई नहीं होता, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए क्या हो जाएगा राइट आंसर। सिलिका क्या है, उपधातु, अधातु या अधातु या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ए ऑप्शन, उपधातु है दोस्तों, ठीक है। सिलिका क्या है, एक उपधातु है, ए ऑप्शन के साथ चला जाएगा। प्यारे दोस्तों बस आपसे एक ही निवेदन है, आप पढ़ते रहिए और अपने दोस्तों को भी थोड़ा सा अगर कुछ है उनके दिल में जुनून तो उनको जगाइए कि भाई कुछ पढ़ लो, कुछ लिख लो, है ना। चलो तो देखिएगा भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है, ये बता दीजिएगा आंसर। नंबर 20 का राइट आंसर, अ, क्या हो जाएगा जल्दी से बताना है। भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र कहाँ पर है, इस, कहाँ पर है? तो कोलकाता, रांची या फिर नई दिल्ली या फिर भोपाल। तो सही जवाब जो होगा ना वो हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, कोलकाता, कोलकाता हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, बिल्कुल, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि हरित क्रांति भारत की किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ की गई थी? जो हरित क्रांति है ना अपने राजस्थ-, राजस्थान में कहाँ से प्रारंभ की? मैंने आपको वो तो बता दिया कि भाई मैक्सिको, इंडिया अगर विश्व लेवल की बात की जाए वर्ल्ड लेवल की, तो मैक्सिको में प्रारंभ की थी उन्नीस सौ तिरालीस में, ठीक है। लेकिन वहाँ पर बोर लोग हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। जबकि भारत की बात की जाए तो भैया भारत में तो हरित क्रांति, भारत में जो पंचवर्षीय योजना की बात करें तो तीसरी पंचवर्षीय योजना में लागू की थी, जो कि उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक रहा था, है ना, इसमें लागू की थी दोस्तों। और सर्वप्रथम अगर बात की जाए उन्नीस सौ छियासठ में ही की थी वैसे अंतिम समय में, पंचवर्षीय योजना के अंतिम समय में, और ये पंजाब और हरियाणा दो राज्यों में सबसे पहले लागू की थी दोस्तों, ठीक है। और अगर बात करें यहाँ पे अपने स्वामीनाथन जो है ये जनक कहा कहे जाते हैं, ठीक है भैया। ये क्वेश्चन बड़ा शानदार था, हरित क्रांति से संबंधित आप गलत कभी नहीं करेंगे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो, है कि नहीं। चलो नंबर बाईस में क्या है कि भाई मैक नंबर संबंधित है ध्वनि की गति से या जलयान की गति से या हवाई जहाज की गति से या फिर अंतरिक्ष यान की गति से। तो भैया ध्वनि की गति से नहीं होगा, जलयान में भी मैक नंबर नहीं होते, मैक नंबर हवाई जहाज की गति में होते हैं मेरे दोस्तों। लॉक हो जाएगा सी ऑप्शन, फिलहाल सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय जैविक कृषि संस्थान जो है ना ये कहाँ पर स्थित है, जल्दी से आंसर बनेगा। राष्ट्रीय जैविक कृषि संस्थान कहाँ स्थित है, असम में, बिहार में, मेघालय में या फिर उत्तर प्रदेश में। राष्ट्रीय जैविक कृषि संस्थान जो है ना ये आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। प्यारे दोस्तों क्या हो जाएगा, यूपी हो जाएगा। यूपी में राष्ट्रीय जैविक कृषि संस्थान है। और अगर बात की जाए कि भाई यूपी में अभी कहाँ पर है, तो भैया अपने गाजियाबाद में है, ठीक है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्राउन स्पॉट रोग किस फसल में होता है, जल्दी से आंसर बता दीजिएगा, देखते हैं किसकी क्या स्पीड है। हाँ जी जी बिल्कुल जल्दी बता दीजिएगा आंसर क्या हो जाएगा। ब्राउन स्पॉट रोग जना किस फसल में होता है दोस्तों, ये होता है अपने मक्का फसल में। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे आप सभी। दोस्तों गेहूं में कौन सा होता है, गेहूं में टुंडू रोग होता है। क्या टुंडू रोग होता है गेहूं में। और तंबाकू में दोस्तों मैं आपको कई बार बता चुका हूं, मोजेक रोग तंबाकू में होता है, मोजेक रोग जो है तंबाकू में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूर्य उदय होते समय डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है। ये क्वेश्चन मैं आपको एक महीने पहले या फिर दो महीने पहले भी दे चुका हूं। सूर्य उदय होते समय या डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? विकिरणों के समय, जल वाष्प के कारण या धूल के बारीक कणों के कारण या फिर प्रकीर्णन के कारण। तो दोस्तों राइट आंसर इसमें है ना, काफ़ी भाई बहनें जो है कंफ्यूज होंगे, लेकिन धूल के किरण और प्रकीर्णन दोनों ऑप्शन दे रखे ना, पर फिर भी मेरे दोस्तों प्रकीर्णन हो जाएगा राइट आंसर। प्रकीर्णन का अर्थ होता है फैलना, क्या होता है? फैलना, ठीक है। और दोस्तों ये एक सामान्य क्या है, एक भौतिक क्रिया वैसे, और जिसमें अगर बात की जाए कोई विकिरण जैसे प्रकाश है, एक्स किरण आदि ये होती है, ठीक है। तो फिलहाल डी ऑप्शन हो जाएगा राइट। अगला प्रश्न, किस मिट्टी का स्थानीय नाम रेगुड़ है? किस मिट्टी का स्थानीय नाम जो है रेगुड़ है? मेरे दोस्तों ध्यान रखना।
और पिछले क्वेश्चन मैंने बताया ना, उसमें धूल के कण भी सहायक हो सकते हैं, लेकिन अगर ऐसे ऑप्शन आ जाएंगे तो मेरे दोस्तों प्रकीर्णन राइट आंसर हो जाएगा। अगर केवल धूल के, धूल के, धूल के कण हो तो वो आप केवल उसको कर देंगे, समझ गए। चलो नंबर छब्बीस है कि किस मिट्टी का स्थानीय नाम रेगुड़ भी है? क्या रेगुड़ भी है सिर्फ स्थानीय नाम? तो दोस्तों बी ऑप्शन हो जाएगा, काली मिट्टी को रेगुड़ कहा जाता है, काली मिट्टी को रेगुड़ कहा जाता है। नेक्स्ट है सबसे हल्की धातु कौन सी होती है? भैया क्वेश्चन कितना आसान है, इनमें से सबसे हल्की धातु कौन सी होती है? लिथियम, इरिडियम, एल्यूमिनियम या फिर ओसीमियम। ओसीमयम। राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी वेरी आसान, सबसे हल्की धातु जो है लिथियम होती है भैया, ए ऑप्शन लॉक हो जाएगा। नंबर अट्ठाईस से द्रवों में आवेश का प्रवाह होता है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? द्रवों में आवेश का प्रवाह होता है अणुओं द्वारा या आयनों द्वारा या फिर इलेक्ट्रॉनों द्वारा या फिर अपने परमाणुओं द्वारा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर। देखिए द्रवों में आवेश का प्रवाह होता है आयनों द्वारा दोस्तों, किसके द्वारा? आयनों द्वारा। बी ऑप्शन फिलहाल के लिए अपन लॉक करेंगे बी ऑप्शन को। अच्छा अच्छा क्वेश्चन था ये भी आपका। अगला आता है उनतीस नंबर, क्या पूछा जा रहा है आपसे? उनतीस में ये पूछा जा रहा है कि किस अम्ल का उपयोग निर्जलीकारक के रूप में किया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या सल्फ्यूरिक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल या फिर नाइट्रिक अम्ल। तो भैया किस अम्ल का उपयोग निर्जलीकरण, निर्जलीकारक के रूप में किया जाता है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है, इसके लिए सल्फ्यूरिक बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। कौन से ऑप्शन को? बी ऑप्शन को। तो प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटेशियम क्लोरेट को गर्म करने पर क्या होता है? पोटेशियम जो क्लोरेट होता है उसे गर्म करने पर क्या होता है? नाइट्रोजन गैस निकलती है या ऑक्सीजन गैस निकलती है या फिर हाइड्रोजन गैस निकलती है या इनमें से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होती। तो भैया पोटेशियम क्लोरेट जो है ना को गर्म करने पर अपना ऑक्सीजन गैस जो है बाहर आती है। फिलहाल बी ऑप्शन हो जाएगा लॉक। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों, ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया था लास्ट क्वेश्चन में और वही क्वेश्चन मैं आपके लिए ये लेकर आ गया हूँ। लास्ट क्वेश्चन था दोस्तों एक दिन क्लास का। त्रिविध टीका जो है किन तीन रोगों के लिए दिया जाता है? डिप्थीरिया, चेचक और टाइफाइड के लिए, डिप्थीरिया, चेचक और पीलिया के लिए, डिप्थीरिया, काली खांसी और टेटनस के लिए, डिप्थीरिया, पीलिया और टाइफाइड के लिए। तो दोस्तों ये त्रिविध टीका जो है लगाया जाता है ना, ये एक योजना के दौरान लगाया जाता है। और राइट आंसर डिप्थीरिया, काली खांसी और टेटनस के बारे में सी ऑप्शन को लॉक किया जाएगा दोस्तों। ठीक है भैया। और चेचक का टीका सबसे पहले है मेरे दोस्तों, किसने खोज की थी? एडवर्ड, एडवर्ड जेनर ने की थी। आपको मैं कई बार बता भी चुका हूँ, वैसे नहीं भी बताया तो आज से याद ध्यान रखना, चेचक के टीके की खोज जो है एडवर्ड जेनर ने की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों के लिए अनिवार्य तत्वों की कमी किन किन को देकर दूर की जा सकती है? भैया पौधों के लिए जो अनिवार्य तत्वों की कमी जो होती है उसको क्या क्या देकर जो है दूर की जा सकती है भैया? राइट आंसर नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस, तांबा, नाइट्रोजन और लोहा, लोहा, मैग्नीशियम और पोटाश, जस्ता, बोरोन और तांबा। तो प्यारे दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए लॉक करेंगे डी ऑप्शन को, जस्ता, बोरोन और तांबा का उपयोग पौधों के अनिवार्य तत्वों की कमी के लिए, कमी को दूर करने के लिए किया जा सकता है। जी हाँ बिल्कुल डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। घड़ियाल जो होता है ना दोस्तों, ये घड़ियाल क्या होता है ये बताना है आपको। घड़ियाल सरीसृप वर्ग का होता है या एम्फीबिया वर्ग का होता है, संघ मोलस्का वर्ग का होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। प्यारे दोस्तों घड़ियाल का पूछा जा रहा है। मैं आपको दोस्तों देखिए जो सरीसृप होते हैं ना, सरीसृप, सरीसृप इनके क्या होता है दोस्तों, इनके श्वसन फेफड़े द्वारा होता है, ठीक है। इनका जो श्वसन होता है ना वो फेफड़े द्वारा होता है, ठीक है। लेकिन अगर बात की जाए कि भी इसके जो वर्ग में और भी कुछ आते हैं ना, जी बिल्कुल छिपकली भी इसी की वर्ग में आती है दोस्तों। आ, किसी का मैंने पढ़ा था या फिर मेरे दिमाग में उपजा था, पता नहीं याद आ रहा है। छिपकली जो है ना, छिपकली ये मगरमच्छ का क्या है, छोटा रूप है। छिपकली जो है ये क्या हो गया था, ये आ, अपनी बात करें कुपोषण का शिकार हो गई थी, कुपोषण का शिकार हो गई थी, इसलिए ये छिपकली बन के रह गई, अन्यथा ये भी आज मगरमच्छ होती है ना। चलिए तो कोई ना, इसको जो है कुपोषण का शिकार माना जा सकता है। छिपकली जो है सरीसृप में आती है दोस्तों। वैसे सांप वगैरह है, कछुआ भी इसी में आता है, कछुआ भी इसी में आता है दोस्तों, ठीक है। वैसे घड़ियाल है, मगरमच्छ वगैरह है। तो फिलहाल ए ऑप्शन लॉक हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर क्या है कि चापे खाने का आविष्कार किसने किया था, यह बता दीजिएगा, आंसर क्या होगा। जी जी कोई बात नहीं, देखिएगा चापे खाने का आविष्कार किसने किया था, विलियम केक्सटन ने, रॉबर्ट वॉटसन ने, रॉन्टीजेन ने या कार्ल्स बेंज ने। भैया छापे खाने का आविष्कार मतलब कि प्रिंटिंग प्रेस, समझे हो का, समझ रहे हो ना, प्रिंटिंग प्रेस हो जाएगा यहाँ पे, प्रिंटिंग प्रेस छापे खाना। आ, कोई कहीं कहीं पे वैसे हॉस्पिटल को भी कह लेते हैं कि छापा खाने जावा, लेकिन आ, जो है छापे खाने प्रिंटिंग का आविष्कार विलियम केक्सटन ने किया था मेरे दोस्तों। ए ऑप्शन को फिलहाल अपन लॉक करने वाले हैं। और दोस्तों मैं आपको जो क्वेश्चन दे रहा हूँ लास्ट क्वेश्चन चौंतीस नंबर है, सॉरी पैंतीस नंबर है, इसका आंसर आपको बाहर है कि कमेंट सेक्शन में देना है, जल्दी से देना है दोस्तों, ठीक है। और उम्मीद आशा है कि आप सभी को ने क्लास को लास्ट तक बने रह के देखा है। प्यारे दोस्तों एक बार फिर से कहना चाहूँगा, चाहे कुछ भी कर लो मेरे दोस्तों, कोई काम कर लो, आप किसी एक काम को ले लीजिएगा, कोई भी उदाहरण के रूप में, एग्जाम्पल के रूप में, अगर करते रहोगे तो जो है ये करते रहने की प्रक्रिया जो है बंद नहीं होनी चाहिए बस। एक, एक बात बताइएगा मुझे, जब आप बोर्ड में थे, ठीक है, आप बोर्ड में थे तो दोस्तों कक्षा जैसे कि 10वीं में थे तो स्टार्ट से आप जुलाई सत्र से ही, जैसे सत्र स्टार्ट होता था जुलाई से ही आप पढ़ने तो लग गए थे ना। ऐसा तो नहीं था कि भाई अब मार्च आया है, एग्ज़ाम आए हैं कि भाई 22 मार्च को एग्ज़ाम है और एक को 1 मार्च को मैंने पढ़ाई स्टार्ट की। पहले पढ़ाई जुलाई में नहीं की थी क्या? तो वही शेड्यूल रखो ना इस कंपटीशन में भी। कंपटीशन में कौन सा आप जो है एक रात में या फिर एक माह में या फिर 15 दिन में वो शिखर हासिल कर दोगे, हैं? अरे भाई साहब पढ़ लो रे, पढ़ लो बिल्कुल, है ना। क्यों क्या है कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, आप सबको पता है, ये टाइम डेली निकलता जा रहा है मेरे दोस्तों। और जब बेरोज़गारी के बारे में बात करते हैं ना तो रोना आ जाता है। बेरोज़गारी मेरे दोस्तों इतनी बढ़ रही है, तो भैया टाइम पे संभले तो आपका है फ्यूचर, और नहीं संभले तो भैया अब क्या बताएं, है ना। चलिए तो दोस्तों लास्ट का क्वेश्चन ये है कि निम्न में से किसमें जो है कोबाल्ट उपस्थित रहता है? निम्न में से किसमें जो है कोबाल्ट उपस्थित रहता है? हीमोग्लोबिन, क्लोरोफिल या विटामिन सी या फिर विटामिन बी बारह। इसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में बताना है, क्या हो जाएगा राइट आंसर। प्यारे दोस्तों बस या जो भी बातें कही है वो सभी का अर्थ एक ही निकलता है, धैर्य, संयम और विश्वास बनाए रखिएगा। ये बना रहा तो भाई सब कुछ मुमकिन है। चलिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। ऐसे ही हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और सिलेक्शन तो आना ही आना है। धन्यवाद।